हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल PP study point में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 12th का history का मोस्ट इम्पोर्टेंट Subjective Question, जो न्यू पैटर्न के अनुसार vvi important question है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सबसे पहले किसी भी सब्जेक्ट का वीडियो आप लोगों के पास पहुंचे। तो चलिए इसी के साथ फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन कब और किसके द्वारा शुरू किया गया? भारत छोड़ो आंदोलन कब और किसके द्वारा शुरू किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी में गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी में गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है, प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के कौन-कौन से स्रोत हैं? प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के कौन-कौन से स्रोत है? तो इसका आंसर हो जाएगा पहला है पुरातात्विक स्रोत और दूसरा है साहित्यिक स्रोत। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्ड नंबर, निर्गुण और सगुण भक्ति में क्या अंतर है? तो इसका आंसर हम लोग जान लेते हैं। वीवीआई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग नोट्स करते जाइएगा। पहला में देख लेते हैं सगुण भक्ति परंपरा। इसमें शिव, विष्णु तथा उनके अवतार और देवियों की पूजा मूर्त रूप में हुई है, मूर्ति के रूप में हुई है सगुण भक्ति परंपरा में। और नेक्स्ट है निर्गुण भक्ति परंपरा। निर्गुण भक्ति परंपरा में इसमें अमूर्त निराकार ईश्वर की उपासना की जाती थी। निर्गुण भक्ति परंपरा में कोई भी मूर्ति का पू-, पूजा नहीं हो-, होता था, इसमें से केवल ईश्वर का उपासना की जाती थी निर्गुण भक्ति परंपरा में। और सगुण में क्या होता था कि मूर्ति की पूजा की जाती थी, जैसे शिव, विष्णु तथा उनके अवतार के जो जितने प्रकार की मूर्ति थे वो मूर्ति की पूजा की जाती थी सगुण भक्ति परंपरा में। और निर्गुण भक्ति परंपरा में इसमें ईश्वर की उपासना की जाती थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फोर नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता एक शहरी सभ्यता थी, कैसे उल्लेख करें? वीवीआई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग ठीक मारते जाइएगा। अब नेक्स्ट इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। सिंधु घाटी सभ्यता एक शहरी सभ्यता थी, यह निम्नलिखित बातों से स्पष्ट है। पहला में है इस संस्कृति में नगरों में सड़कों का निर्माण किया गया था जो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी और चौराहों का निर्माण करती थी। यानी कि यहाँ पे पूछ रहा है शहरी सभ्यता थी कैसे, तो इसके बारे में पहला में दिया हुआ है इस संस्कृति में नगरों में सड़कों का निर्माण किया गया था जो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी और चौराहों का निर्माण करती थी। यह शहरी सभ्यता का एक कारण हुआ। अब सेकेंड में देखते हैं, मकान का निर्माण जालों के समान है। इन मकानों में आराम आराम की सभी व्यवस्थाएं थी। मकान पक्की ईंटों के थे। जो मकान बनाए गए थे वो पक्की ईंटों के थे और आरामदायक मकान थे। और थर्ड थर्ड नंबर में है, नगरों के गंदे पानी को निकालने के लिए पक्की ढकी नालियों की निर्माण की गई थी। और ये इसमें है सो नगरों में गंदे पानी को निकालने के लिए पक्की और ढकी हुई नालियों का निर्माण किया गया था। और फोर नंबर में है, अनेक घरों में स्नान आदि के लिए कुएं मिले हैं। अनेक घरों में स्नान आदि के लिए कुएं मिले गए हैं। और फाइव नंबर में है, विशेष अवसरों के लिए सार्वजनिक स्नानागार बनाए गए थे। तो इस प्रकार हम लोग यह कह सकते हैं कि सिंधु घाटी एक शहरी सभ्यता थी। तो आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर अपने शब्दों में आसानी से हम लोग जान चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फाइव नंबर, कलिंग युद्ध का अशोक पर क्या प्रभाव पड़ा था। वीवीआई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग इसको भी टिक कर लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कलिंग युद्ध में भीषण रक्तपात को देखकर अशोक का दिल दहल गया। उसे युद्ध के नाम से घृणा हो गई और उसने भविष्य में युद्ध न करने की शपथ ली। कलिंग युद्ध में भीषण रक्तपात होने के कारण अशोक का दिल है सो बदल गया और वो अपने आप में ठान लिए कि अब युद्ध नहीं करेंगे। उसने अपनी जीवन धारा को ही बदल दिया। कलिंग युद्ध के बहुत सारे प्रभाव पड़े जो निम्नलिखित है। पहला में है कलिंग युद्ध का अशोक पर जो प्रभाव पड़ा था वो निम्नलिखित है। इसमें से पहला है धर्म विजय। अशोक ने अपने विश्व विजय के स्वप्न व प्रण को तोड़कर धर्म विजय की ओर कदम बढ़ाए। उसे अप्रतीत होने लगा था कि विश्व पर सबसे बड़ी विजय मानव हृदय पर विजय प्राप्त करना है। कलिंग युद्ध का युद्ध के बाद अशोक का अपने आप में यह अपने आप में यह सोच आ गया था कि सबसे बड़ी विजय मानव हृदय पर विजय प्राप्त करना है। और नेक्स्ट है सेकेंड नंबर, बौद्ध धर्म ग्रहण करना। कलिंग युद्ध ने अशोक की आंखें खोल दी, उसने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। यह संभव हो सकता है कि यदि कलिंग युद्ध ना होता तो वह बौद्ध धर्म ग्रहण ना करता। कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया और इससे उसके अंदर बहुत से परिवर्तन हुए। और यह हम लोग कह भी सकते थे कि कलिंग युद्ध अगर नहीं होता तो वह बौद्ध धर्म ग्रहण नहीं करते। अब नेक्स्ट है थर्ड नंबर इसका, जीवन शैली में परिवर्तन। कलिंग युद्ध में पूर्व अशोक ने भी अपने पूर्वजों की भांति युद्ध लड़े, शिकार खेले, महान संहार महासंहार किया और विलासिता का जीवन बिताया, परंतु इस युद्ध ने उसकी जीवन धारा को ही बदल डाला। वह अहिंसा का पुजारी और दीन दुखियों का रक्षक बन गया। जो कलिंग युद्ध के बाद वह अपने जीवन का जो शैली, जीने का शैली था वह ही परिवर्तन कर दिया। वह, वह अब केवल अहिंसा का पुजारी बन गया था। अब नेक्स्ट का है इसका फोर नंबर, निर्बल सैनिक संगठन। युद्ध नीति का त्याग करने के साथ ही सेना का मनोबल गिर गया। मौर्य साम्राज्य के पतन के लिए सेना काफी हद तक उत्तरदायी है। और कलिंग युद्ध के बाद जब अशोक ने युद्ध करना बंद कर दिए तो उनके जो सैनिक थे वह अपने उस सैनिक में उसका मनोबल गिर गया था, जिससे मौर्य साम्राज्य का पतन होने का एक खास उत्तरदायी है। तो इस प्रकार हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आसानी से अपने शब्दों में जान गए और यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, गुप्त काल के इतिहास के स्रोतों का वर्णन करें। गुप्त काल के इतिहास के स्रोतों का वर्णन करें। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोगों को इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन बताया जा रहा है सभी privious year question है, बहुत सारे बार पूछे गए सवाल है इस वीडियो के जितने भी, और इस बार भी इसी से पूछे जाएंगे। ये भी भी आई इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का। तो चलिए अब हम लोग इसका आंसर जान लेते हैं। गुप्त काल के इतिहास के स्रोत निम्नलिखित है। गुप्त काल के इतिहास के स्रोत निम्नलिखित है। पहला है इसमें साहित्य स्रोत। साहित्यिक स्रोत विशाख दत्त ने देवी चंद्रगुप्तन और मुद्रा राक्षसम लिखा था, जो गुप्तों के उदय के बारे में विवरण प्रदान करता है। साहित्य स्रोत में यह बताया गया है कि विशाख दत्त ने देवी चंद्रगुप्तन और मुद्रा राक्षसम लिखा था, जिसमें से यह बताया गया था कि गुप्तों का उदय कैसे होता है और कैसे हुआ था और उसके विवरण बताए गए थे। अब इसका आगे देख लेते हैं। चीनी यात्री फाहियान द्वारा छोड़े गए सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान भारत आए थे। अब इसका नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, सेकेंड, शिलालेख, महरौली लौह स्तंभ शिलालेख में इसमें चंद्रगुप्त की उपलब्धियां लिखी हुई है। इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त के व्यक्तित्व एवं उपलब्धियों का वर्णन है। और इससे भी यह पता चलता है कि यह जो गुप्त वंश थे उसके बारे में इसका इतिहास है। और इसका थर्ड पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। सिक्कों भी सॉरी सिक्कों द्वारा भी गुप्त काल की किंवदंतियाँ तथा आंकड़े उकेरे गए हैं। यह सिक्के सोने के गुप्तों द्वारा किए गए उपलब्धियों और बलिदानों के बारे में जानकारी देते हैं। तो इस प्रकार हम लोग गुप्त काल के इतिहास के बारे में हम लोग आसानी से जान लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, question number seven. Seven number question पूछ रहा है, अस्थायी बंदोबस्त के गुण दोष की विवेचना करें। अस्थायी बंदोबस्त के गुण दोषों की विवेचना करें। तो इसका आंसर जान लेते हैं। अस्थायी बंदोबस्त के गुण और दोष निम्नलिखित है। पहला है गुण। पहला गुण के बारे में हम लोग जान लेते हैं। अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत के साथ किसानों की हालत में सुधार होने लगा और उनके खेतों में समृद्ध फसलें उगने लगी। जो इसका जो गुण था अस्थायी बंदोबस्त के, उसमें पहला पॉइंट यह था कि अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत के समय, शुरुआत के साथ किसानों की हालत में सुधार हुई और फसलें भी अच्छी प्रकार उगने लगे। और इसका अब सेकेंड पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। कृषि के विकास ने राष्ट्र के व्यापार और वाणिज्य को प्रभावित किया। नतीजतन बंगाल भारत में सबसे समृद्ध क्षेत्रों में से एक बन गया। अब इसके बारे में जो यहाँ पे दिया हुआ था अस्थायी बंदोबस्त, तो ये अस्थायी बंदोबस्त से जो गुण है, जो अच्छे गुण है, उसके बारे में हम लोग जान लिए। सेकेंड पॉइंट भी, इससे भी यह पता चलता है कि अस्थायी बंदोबस्त का जो गुण था उससे हम लोग का जो कृषि में बहुत से सुधार आए। थर्ड इसका पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। इसने प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष राजस्व तय करने की समस्या को दूर किया। जो अस्थायी बंदोबस्त था वह पहले क्या होता था कि प्रतिवर्ष राजस्व तय करने का जो समस्या था वो होता था, लेकिन इसके बाद नहीं होने लगा। इसके अलावा निश्चित राजस्व ने किसानों को जमींदारों के शोषण से बचाया और इससे इससे बहुत सारे फायदे हुए, और जिसमें से एक है कि राजस्व ने किसानों को जमींदारों के शोषण से बचाया। अब हम लोग अस्थायी बंदोबस्त के दोष के बारे में हम लोग जान लेते हैं, जिसमें से पहला है चूँकि राजस्व तय किया गया था, इसने कंपनी की आय पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। अस्थायी बंदोबस्त से जो कंपनी था उस पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। सेकेंड में है, इस बंदोबस्त ने जमींदारों को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किया, क्योंकि अगर वे अपनी जमीन बेची गई कंपनी को राजस्व को निश्चित राशि जमा करने में विफल रहे। तो इस प्रकार हम लोग अस्थायी बंदोबस्त के गुण और दोष के बारे में हम लोग आसानी से जान लिए और अपने शब्दों में। और ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट्स करते जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, रोलेट एक्ट पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग नोट्स करते जाइएगा। रोलेट एक्ट पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अब हम लोग पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग रोलेट एक्ट के बारे में हम लोग जानेंगे। पहला जो इसका आंसर है, रोलेट एक्ट 1919 ईस्वी में हुआ था। इसे काला कानून कहा जाता था। रोलेट एक्ट को काला कानून के नाम से जाना जाता था। इस कानून का मुख्य प्रावधान न अपील, न वकील, न दलील था। जो रोलेट एक्ट था उसका मुख्य प्रावधान न अपील करना था और न वकील और न दलील करना था। इसके अंतर्गत हम लोगों को किसी भी, कोई भी कारण हो, इससे न किसी के लिए अपील करना था और न वकील आप लोग कर सकते थे किसी भी केस में और न दलील कर सकते थे। इसका आगे इसका अगला पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। इस कानून के तहत किसी भी व्यक्ति को ब्रिटिश सरकार बिना गिरफ्तारी वारंट के कहीं से भी गिरफ्तार कर लेती थी और उसे सीधे जेल भेज देती थी। वह गिरफ-, गिरफ्तार व्यक्ति न्या-, न्यायालय में न अपील कर सकता था और न वकील कर सकता था और न ही अपनी बेगुनाही का दलील दे सकता था। तो इस प्रकार हम लोग यह जानेंगे कि रोलेट एक्ट के अनुसार हम लोग न किसी भी वकील को अपने अपने पक्ष में वकील रख सकते हैं, न दलील कर सकते हैं और इससे हम लोगों का मतलब हिंदुस्तानियों का बहुत ही नुकसान होता था, बहुत ही मुश्किल होता था उस ज़माने में जब रोलेट एक्ट था। इस अब अगला पॉइंट देख लेते हैं। इस काले कानून के द्वारा भारतीय जनता के मौलिक अधिकार बंदी प्रत्यक्षी प्रत्यक्षीकरण नामक अधिकार का खुला उल्लंघन था। इस काले कानून के द्वारा भारतीय जनता के मौलिक अधिकार बंदी प्रत्यक्षी प्रत्यक्षीकरण नामक अधिकार का खुले उल्लंघन हो रहा था। काले कानून के विरोध में गांधी जी ने 1919 ईस्वी में संपूर्ण भारत वर्ष में 6 अप्रैल राष्ट्रीय राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाए थे। तो इस प्रकार हम लोग यह कह सकते हैं कि हम लोग रोलेट एक्ट के बारे में अपने शब्दों में हम लोग आसानी से जान लिए इस वीडियो में। और अगर इससे और अगर नया नया टॉपिक मिलेगा तो आप लोग इसको और जोड़कर लंबा कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग शॉर्ट में इसका जो आंसर था, सटीक आंसर था, उसके बारे में हम लोग जान लिए। रोलेट एक्ट पर संक्षिप्त संक्षिप्त टिप्पणी लिखना था। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number nine. Nine number question में पूछ रहा है, काला शहर और गोरा शहर में अंतर स्पष्ट करें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काला शहर और गोरा शहर में अंतर स्पष्ट करें। तो इसका आंसर जान लेते हैं हम लोग। ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन दोनों नस्ली शब्द थे जो अंग्रेजों द्वारा उत्पन्न किए गए थे। इसमें निम्नलिखित अंतर है। ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन दोनों नस्ली शब्द थे जो अंग्रेजों द्वारा दिया गया था, जिसमें से पहला है, पहला में पहला टॉपिक में देख लेते हैं, ब्लैक टाउन भारतीयों की बस्तियां थी और व्हाइट टाउन अंग्रेजों की बस्तियां थी। जो ब्लैक टाउन थी वह भारतीयों की बस्तियां थी और व्हाइट टाउन अंग्रेजों की बस्तियां थी। सेकेंड में हम लोग देख लेते हैं, ब्लैक टाउन गंदे होते थे तथा यहाँ बीमारी फैलने का डर होता था, जबकि व्हाइट टाउन साफ सुथरे होते थे और बीमारी महामारी से मुक्त थे। जो ब्लैक टाउन था वह उसमें गंदगी थी और बीमारी फैलने की डर थी, और व्हाइट टाउन में साफ सुथरे थे और जिसमें बीमारी और महामारी से मुक्त था व्हाइट टाउन। अब इसका थर्ड पॉइंट पे हम लोग देख लेते हैं, ब्लैक टाउन के मकान परंपरागत ढंग से ढलानी मकान थे। व्हाइट टाउन के मकान सुंदर होते थे और इनके आसपास छावनियां भी होती थी। और इसका फोर्थ टॉपिक में देख लेते हैं, ब्लैक टाउन में भारतीयों अर्थात अश्वेतों के रहने के कारण उन्हें ब्लैक टाउन कहा जाता था, जबकि व्हाइट टाउन अंग्रेजों अर्थात श्वेत के रहने के कारण व्हाइट टाउन कहा जाता था। इसका अब फोर पॉइंट हम लोग देख लिए, अब इसका फाइव पॉइंट देख लेते हैं। व्हाइट टाउन की किलेबंदी होती थी जबकि ब्लैक टाउन किले के बाहर होती थी। व्हाइट टाउन थी सो किलेबंदी के अंदर थे और जबकि ब्लैक टाउन किले के बाहर रहते थे। और इसका अगला पॉइंट हम हम लोग देख लेते हैं, कारखाने और दफ्तर व्हाइट टाउन के अंतर्गत किले के अंदर ही होते थे। कारखाना जो होता था और दफ्तर होता था वो व्हाइट टाउन के अंदर ही होता था। और ब्लैक टाउन में अक्सर शोरगुल होता रहता था जबकि व्हाइट टाउन शांत होता था। ब्लैक टाउन में अक्सर शोरगुल होता रहता था और व्हाइट टाउन वाइट टाउन में शांत क्षेत्र था। तो इस प्रकार हम लोग ब्लैक टाउन और वाइट टाउन के बारे में हम लोग आसानी से जान लिए। जो क्वेश्चन था काला शहर और गोरा शहर में अंतर, हम लोग अंतर अब अपने शब्दों में लिख सकते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर टेन, भक्ति आंदोलन के महत्व एवं प्रभावों की समीक्षा करें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग नोट्स करते जाइएगा। इसका आंसर जान लेते हैं। भक्ति आंदोलन के सामाजिक प्रभाव, भक्ति आंदोलन के सामाजिक प्रभाव के बारे में हम लोग जान लेते हैं पॉइंट बाय पॉइंट। पहला पॉइंट है जाति प्रथा पर प्रहार। भक्त संतों ने जाति प्रथा, ऊंच नीच तथा छुआछूत पर करारी चोट की। इससे देश की विभिन्न जातियों में भेदभाव के बंधन शिथिल पड़ गए और छुआछूत की भावना कम हो गई। भक्ति आंदोलन के ये जो सामाजिक प्रभाव था उसका फर्स्ट पॉइंट हम लोग देख लिए। अब सेकेंड पॉइंट में दिया है यहाँ पे, हिंदुओं तथा मुसलमानों में मेल मिलाप। भक्ति आंदोलन के फलस्वरूप हिंदुओं और मुसलमानों में आपसी बेमनयस, ईर्ष्या, घृणा, द्वेष, विश्वास तथा संदेह की भावना कम होने लगी। वे एक दूसरे की वे एक दूसरे को समझने लगे और उनमें आपसी मेल मेलजोल बढ़ा। तो इस प्रकार हम लोग भक्ति आंदोलन का जो सामाजिक प्रभाव था इसका सेकेंड पॉइंट हम लोग देख लिए अपने शब्दों में। अब इसका थर्ड पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। व्यापक दृष्टिकोण। भक्ति आंदोलन ने भक्ति आंदोलनों ने संकीर्णता की भावना को दूर कर लोगों के दृष्टिकोण को व्यापक तथा उदार बनाने में सहायता की। लोग अब प्रत्येक बात को लोग अब प्रत्येक बात को तर्क तथा बुद्धि की कसौटी पर अपने कसने लगे। ब्राह्मणों को प्रत्येक वचन उनके लिए उनके लिए वेद वाक्य न रहा। अंधविश्वास तथा धर्मांधता की दीवारें गिरने लगी। देश की दोनों प्रमुख जातियों हिंदुओं तथा मुसलमानों का दृष्टिकोण उदार तथा व्यापक होने लगा। अब इसका अगला पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। निम्न जातियों का उद्धार। भक्ति आंदोलन के नेताओं ने समाज में एक नया वातावरण पैदा किया। जाति जाति पाति के बंधन शिथिल होने लगे। ऊंच नीच तथा धनी निर्धन की भेदभाव कम हुआ और उनमें आपसी घृणा समाप्त होने लगी। जो इसका सामाजिक प्रभाव था, इससे हम लोगों को यह पता चलता है कि भक्ति आंदोलन से हम लोग को किस प्रकार सुधार मिले, सुधार आया था। तो भक्ति आंदोलन के अब सांस्कृतिक प्रभाव के बारे में हम लोग जान लेते हैं, जिसमें से पहला टॉपिक है सांस्कृतिक विकास। भक्ति आंदोलनों के नेताओं ने अपनी शिक्षा का प्रचार जनसाधारण की भाषा में किया। इसके परिणाम स्वरूप बंगाल, मराठी, गुजराती, पंजाबी, हिंदी आदि अनेक देसी भाषाओं का विकास हुआ। जयदेव का गीत गोविंद, सूरदास, सूरदास का सूरसागर, जायसी का पद्म पद्मावत और सीखों सीखों का आदि ग्रंथ साहिब, तुलसीदास जी का रामचरित्र रामचरित मानस और कबीर तथा रहीम के दोहे तथा रसखान की साखियाँ आदि हृदयग्राही तथा सत साहित्य रचा गया है। यह भारतीय साहित्य की कोई कम सेवा न किए। और जो इसका सांस्कृतिक प्रभाव था, इसके बारे में पहला टॉपिक था, सो हम लोग जान लिए भाषा के बारे में। अनेक भाषा के द्वारा हम लोग को अपने जो सांस्कृतिक प्रभाव था उसके बारे में बताया गया। अब इसका नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं, सेकंड टॉपिक, हिंदू मुस्लिम कलाओं में समन्वय, राजनीतिक, धार्मिक तथा सामाजिक भेदभाव, कटुता तथा वेमन वैमनस्य के कम होने पर हिंदू और मुस्लिम कलाओं में समन्वय का एक नया युग प्रारंभ हुआ। इसमें वास्तुकला, चित्रकला तथा संगीत में आए ईरानी कलाओं का सम्मिश्रण सम्मिश्रण तथा संगम हुआ और एक नई भारतीय कला का जन्म हुआ। इसका निखरा हुआ रूप मुगल कालीन भारतीय कलाकृतियों में देखने को मिलता है। अब इसका सांस्कृतिक प्रभाव तो इसका अब थर्ड पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, आर्थिक प्रभाव। इस आंदोलन के भारतीय सामाजिक जीवन पर कुछ आर्थिक प्रभाव भी पड़े। संत भक्तों ने यह महसूस किया कि अधिकांश सामाजिक बुराइयों की जड़ आर्थिक विषमता है। संत कबीर तथा गुरु नानक देव जी ने धनी वर्ग के उन लोगों को फटकारा जो गरीबों का शोषण करके धन संग्रह करते हैं। गुरु नानक देव जी ने इस बात पर बल दिया कि लोगों को अपनी मेहनत तथा अनेक कमाई पर ही संतोष करना चाहिए। तो इस प्रकार हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आसानी से हम लोग जान लिए। जो क्वेश्चन था भक्ति आंदोलन के महत्व एवं प्रभावों की समीक्षा करें। आप लोगों को इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन बताया गया सभी क्वेश्चन है सो इम्पोर्टेंट है और privious year question है, बहुत बार पूछे गए सवाल है और इस बार भी पूछने की संभावना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप लोग इसी प्रकार सभी सब्जेक्ट का वीडियो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel PP study point को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और सभी सब्जेक्ट का वीडियो भी अपलोड कर दिया गया है, आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।